बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं foodie Muzna official YouTube channel. आज हम बना रहे हैं ये बहुत ही मज़ेदार सा Chinese popcorn pasta. मैं आपको बहुत ईजी वे में बनाना सिखाऊंगी, तो चलें रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले चिकन लेंगे। ये 400 ग्राम बोनलेस चिकन है, इसको क्यूब्स में कट कर लिया है। इसको मैरिनेट करेंगे। वन टीस्पून नमक, one teaspoon black pepper powder, one teaspoon red chilli powder, one teaspoon chilli flakes. अब कुछ सॉसेज ऐड करेंगे इसमें और वन टीस्पून गरम मसाला भी डाला है मैंने। One tablespoon soya sauce, one tablespoon chilli sauce, one tablespoon इसमें हम डालेंगे विनेगर का सिरका यानी कि। अब हम इसमें एक अंडा ऐड करेंगे और इसमें डालेंगे हम टू टेबल स्पून यानी कि दो चम्मच भर के मैदे के। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसको हम मैरिनेट करेंगे बीस से पच्चीस मिनट के लिए। आप इसको मैरिनेट करेंगे तो एक तो इसका फ्लेवर अच्छा हो जाएगा और वो सिरके की वजह से ये बोटी जो है ना काफ़ी अच्छे से गल जाएगी। ये देखिए इस तरह से हो जाएगा ये। अब इसको बीस मिनट के बाद हम लोग फ्राई कर लेंगे। ये मैंने ऑयल डाल लिया है एक पैन में। ऑयल को पहले हम अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे, फिर ऑयल का टेम्परेचर कम करने के लिए हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। अब ये इस तरह से मैंने पॉपकॉर्न्स को फ्राई कर लिया है। इसको हम तीन से चार मिनट एक साइड से फ्राई करेंगे और फिर तीन से चार मिनट दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। ये मैक्सिमम कुक होने में आठ से दस मिनट लेंगे। बहुत जल्दी ये बन के रेडी हो जाते हैं। आप लोग इसको एज़ it is भी खा सकते हैं। ये एक सेपरेट डिश भी हो सकती है क्योंकि इनका टेस्ट बहुत अच्छा है, ये बहुत टेस्टी होते हैं। ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं, मैं इसकी साइड चेंज कर दूंगी। अब हम दूसरी साइड से भी इसको चार मिनट के लिए पकाएंगे। चार मिनट पकने के बाद इनका कलर गोल्डन हो चुका है। अब हम इनको निकाल लेंगे। ये बिल्कुल गल चुके हैं। ये जितना मैंने चिकन लिया था उससे इस तरह के दो बैचेस बन, बन गए हैं मेरे। ये देखिए चार सौ ग्राम चिकन में काफ़ी अच्छी क्वांटिटी हमें पॉप्स की मिल चुकी है। अब हम दूसरा बैच भी डालेंगे। ये देखें जी, दूसरा बैच भी फ्राई हो चुका है। अब हम अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। ये मैंने एक कढ़ाई ले ली है, खुला बर्तन लें कोई आप। उसमें मैंने ऑयल डाला है पाँच से छः टेबल स्पून। और इसमें हम लहसुन डालेंगे चॉप किया हुआ वन टेबल स्पून। इसको हल्का सा सौते करेंगे। इसका हमने कलर चेंज नहीं करना है, इसको सिर्फ दस सेकंड के लिए सौते करना है। और ये कुछ वेजिटेबल्स ली हैं मैंने, इनको इस तरह से कट कर लेंगे। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी काट सकते हैं। यह है एक शिमला मिर्च है और दो गाजरें हैं और एक प्याज है। इनको हम डाल देंगे इसके अंदर।
यहाँ पे आपने फ्लेम थोड़ी सी तेज़ रखनी है क्योंकि सब्ज़ियाँ नरम हो जाती हैं जल्दी से, तो हमें हल्का सा क्रंच चाहिए इनके अंदर। इसको हम तेज़ आग पे हल्का सा फ्राई करेंगे सिर्फ एक से दो मिनट के लिए। लेकिन याद रहे कि आपकी फ्लेम जो है वो मीडियम टू हाई होनी चाहिए। अब उतनी देर के लिए हम लोग एक सॉस बना लेंगे जब तक ये सब्ज़ियाँ सौते हो रही हैं। ये मैंने आठ टेबल स्पून डाले हैं केचप के और इसमें आठ टेबल स्पून ही हम डालेंगे चिली गार्लिक केचप के। अब इसमें हम डालेंगे soya sauce two tablespoon, chilli sauce two tablespoon और जो सिरका है वो हम इसमें एक टेबल स्पून ही डालेंगे। और इसमें हम चीनी डालेंगे वन टेबल स्पून। आपको थोड़ा सा ज़्यादा स्वीट खाना है तो आप लोग दो भी डाल सकते हैं। ये एक चम्मच भर के नमक का डाला है मैंने, यानी कि हाफ़ टेबल स्पून आप ऐड कर सकते हैं या वन टीस्पून भर के। वन टीस्पून भर के काले मिर्च और कुटी हुई लाल मिर्च। और ये इसमें दो चम्मच मैंने डाले हैं कॉर्नफ्लोर के। आप लोग इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे थोड़ा सा कंसिस्टेंसी अच्छी हो जाएगी उसकी। ये मैंने इसमें हाफ़ ग्लास पानी का ऐड कर दिया है। इसको अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आप लोगों को थोड़ा सा स्पाइसी खाना है तो आप लोग इसमें रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं वन टीस्पून भर के। ये देखिए इस तरह से काफ़ी अच्छा मिक्सचर बन के ये सॉस रेडी हो चुकी है। अब हम इनको वो जो सब्जियां हम लोगों ने फ्राई की थी उसके अंदर ऐड करेंगे, लेकिन ऐड करने से पहले इसको एक दफ़ा हम अच्छी तरह से हिला लेंगे क्योंकि कॉर्नफ्लोर जो होता है वो पैंदे में बैठ जाता है। और सब्जियों को भी एक दफ़ा अच्छी तरह से हिला लेंगे क्योंकि ये हम लोग हाई फ्लेम पे सौते कर रहे थे तो नीचे से जल ना जाए, इसलिए हम लोग एक दफ़ा हिलाएंगे और इसके अंदर वो सॉस ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे हम लोगों ने इसको हिलाना है। ये तकरीबन एक से दो मिनट भी आप लोग पकाएंगे तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से गाढ़ा हो जाएगा, लेकिन हमें इतना गाढ़ा नहीं चाहिए। हम लोग इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। ये तकरीबन आधा ग्लास के जितना मैं इसमें पानी डाल दूँगी। अब इसको पकाएंगे हम दो से तीन मिनट के लिए। ये देखें ये गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। अब हम लोगों ने पास्ता डालना है इसके अंदर। ये मैंने पास्ता बॉईल करने के लिए पानी लिया था किसी खुले बर्तन में, उसमें ऑयल डाल दिया है और उसमें नमक डाल दिया है वन टीस्पून भर के। और ये पास्ता लिया है मैंने ढाई सौ ग्राम। जो पैकेट हम लोग यूज़ करते हैं वो चार सौ ग्राम का होता है। ये आधा पैकेट से थोड़ा सा ज़्यादा पास्ता है। इसको हम पानी में डाल के एक दफ़ा हिला देंगे। आप लोगों ने बॉइलिंग वाटर में ऐड करना है पास्ता जब भी पकाएं, और इसको एक दफ़ा अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और याद रखें कि जब भी पास्ता कुक हो रहा होता है तो आप लोग इसको चम्मच चला दिया करें थोड़ी देर बाद, क्योंकि वो नीचे चिपक जाता है। ये देखें तकरीबन आठ से दस मिनट हो चुके हैं और ये पास्ता हमारा पक गया है। हमने नाइन्टी फाइव परसेंट इसको कुक कर लेना है।
ये देखें काफ़ी अच्छे तरीके से पास्ता गल चुका है। अब हम इसको छान लेंगे। इस तरह से आप लोगों ने इसको पानी को सारे फेंक देना है, ड्रेन कर लेना है किसी छाननी में और इसके ऊपर ठंडा पानी डाल देना है ताकि ये आपस में चिपके ना। अगर तो आप लोग फ़ौरन डाल रहे हैं उसके अंदर, सॉस के अंदर, तो आप लोग बेशक पानी ना डालें, लेकिन अगर आप थोड़ी देर पहले इसको बॉयल करके रख रहे हैं तो आप लोगों ने पानी के साथ ज़रूर इसको वॉश करना है। ये देखें पास्ता हमारा रेडी है। अब अब इसको हम सॉस के अंदर ऐड कर देंगे। ये बहुत लाइट सा पास्ता है, ये ज़्यादातर आप बच्चों को बना के दे सकते हैं और जो लोग ज़्यादा स्पाइस नहीं खाते उनके लिए बहुत ज़बरदस्त है। आप लोग एक दफ़ा ट्राई करके देखिएगा। और इसको अगर आप लोगों ने स्पाइसी बनाना है तो आपने इस सॉस के अंदर रेड चिली पाउडर ऐड कर लेना है वन टीस्पून भर के। अब यहाँ पे आप लोगों ने इसमें नमक चेक कर लेना है और इसके अंदर हमने वो जो चिकन पका के रखा था वो अब ऐड कर देंगे। ये देखें दिखने में ये कितना ज़बरदस्त लग रहा था, खाने में भी ये बहुत अच्छा था। अब ये तिल डाले हैं मैंने इसके ऊपर, आपके पास है तो आप ज़रूर डालिएगा। अब इसको अच्छी तरह से हम लोग एक दफ़ा मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे आप लोगों ने ध्यान रखना है कि अगर तो आप लोगों को क्रंची चाहिए ये वाला पॉपकॉर्न्स तो आप इसको एज़ इट इज़ भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं कि थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं तो आप लोगों ने इसको दम देना है चार से पाँच मिनट के लिए, ताकि जो पास्ता में भी अगर कोई कसर है वो भी निकल जाए और ये पॉपकॉर्न्स हमारे थोड़े से नरम हो जाएं। ये देखें अब मैंने इसको दम दे लिया है पाँच मिनट के लिए। देखें कितना ज़बरदस्त सा रेडी हो चुका है। इसको हम लोग प्लेट में निकालेंगे। ये देखिए इसकी लुक चेक करें। ये देखिए कितना ज़्यादा ये हेल्दी है, इसमें वेजिटेबल्स भी हैं, चिकन भी है, पास्ता भी है, सारी चीज़ें इसमें एडेड हैं। तो आप लोगों को रेसिपी पसंद आई हो तो आपने लाइक कर देना है, शेयर कर देना है, अच्छा सा कमेंट कर देना है और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना है। अब मैं आऊँगी किसी अच्छी सी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
Thanks for watching. Subscribe please.